आज मैं आपको कुम्भ राशि वालों की जो स्थिति वर्तमान में चल रही है, जानकारी शेयर करूंगा। पिछले कुछ समय से कुम्भ राशि वाले जातक बहुत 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 परेशान चल रहे हैं। <clears throat> हालांकि अपन जानते हैं कि कुम्भ राशि के जो मालिक है वो शनि महाराज है। कुम्भ राशि में वो गोचर कर रहे थे, लेकिन थोड़े समय से वो वक्री भी हो गए हैं और मकर राशि में आ गए। अब सवाल ये होता है कि मार्गी से वक्री होना और फिर पुनः इनका मार्गी होना, इससे कुम्भ राशि वालों पर क्या असर हो रहा है। मैं कहने में झिझक नहीं करूंगा कि शायद इस वक्त अधिकांश कुम्भ राशि वाले जातक बहुत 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 परेशानी के दौर से गुजर रहे हैं और यह दौर जो उनका चलेगा, यह मानकर चलिए आप मार्च 2025 तक रहेगा। कहाँ तक रहेगा? मार्च 2025 तक। इस दौर में क्या हो सकता है? इस दौर में आर्थिक संकट बहुत भयंकर आ सकते हैं, स्वास्थ्य की विपरीत स्थिति हो सकती है, संतान पक्ष, पत्नी पक्ष से मतभेद बहुत बुरा हो सकता है, पिता से बड़ा ही भयंकर मतभेद चल सकता है, नौकरी, व्यवसाय, मान सम्मान सभी जगह पर कुछ ना कुछ गड़बड़ यानी कि ऋणात्मक बात हो सकती। आप कहेंगे साहब इसमें फिर छोड़ा ही क्या? अगर कोई छोड़ने वाली बात होती तो निश्चित रूप से छोड़ते, क्योंकि इनका नाम है शनि महाराज। ये न्याय के देवता है और जब अगर इनकी कुदृष्टि पड़ती है, बुरी दृष्टि पड़ती है, तो पक्की बात है कि जातक कहीं का भी नहीं रहता है। और इसके विपरीत यदि अच्छी दृष्टि रहती है तो पक्की बात है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि जातक के बल्ले बल्ले हो जाते हैं। जो जीवन में उसने नहीं सोचा ऐसी सफलता उसके कदम चूमती है। जो काम नहीं होने वाले थे वो काम होने लग जाते हैं। जिसमें बड़ी बड़ी आशंकाएं हो रही थी वो आशंकाएं दूर होकर कार्य संपन्न हो जाते हैं। मैं आपको ज़्यादा समय इसमें इस, इस संबंध में नहीं लूँगा। अर्थात आपको यह जानना कि भाई ऐसी स्थिति में कुम्भ राशि वाले जातकों के साथ क्या होगा, केवल और केवल समरी के रूप में, सारांश के रूप में मैं यही कहूँगा कि हालात बड़े ही नाजुक है भाई लोगों, यानी कि जो कुम्भ राशि के जातक है उन सभी को मैं ये कहूँगा कि आप संभल जाइएगा, संभल जाइएगा। कारण उसके पीछे है कुम्भ राशि है, विष योग बना। कुम्भ राशि है और स्वयं तो बर्बाद होंगे ही होंगे। महाराज, आप अपने जीवन साथी को भी कहीं का ना छोड़ेंगे। दसवीं दृष्टि शनि महाराज की सीधे सीधे पड़ती है पिता, व्यापार, नौकरी, मान सम्मान पर कहीं का नहीं छोड़ेंगे। तीसरी दृष्टि पराक्रम पर है, कहीं का नहीं छोड़ेंगे। और सातवीं पूर्ण दृष्टि इनकी दाम्पत्य भाव पर है, तो फिर कहां से कहां छुटेगी। कुल मिलाकर बात यह है कि अगर कुम्भ राशि वाले जातक वर्तमान में मेरी बात सुन रहे हैं तो ऐसे में सावधान हो जाए। कुछ सामान्य बातें और कुछ जो साधारण से हटकर कुछ बातें लेकिन व्यावहारिक है, वो अगर हम अपनाएंगे तो शायद संभव है कि कुछ राहत ऐसे जातकों को मिल जाए और शनि महाराज की कृपा दृष्टि उन पर हो और वो सुखी और स्वस्थ जीवन व्यतीत कर सके। मैं इसके उपाय आपको बतलाने जा रहा हूं, आपको क्या सावधानी रखनी है वह बताने जा रहा हूं। ध्यान से रखिए, ध्यान से सुनिएगा।
लेकिन उसके पहले मैं आपसे कह देता हूं कि भाई आपने यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप चैनल सब्सक्राइब करें और जो मैं बात आपको बताने जा रहा हूं इस बात को पूरे पूरे अक्षर से समझें। सबसे पहली सावधानी तो यह रखनी है कि अभी वर्तमान में कुम्भ राशि वालों को रात में दूध कदापि नहीं पीना चाहिए। अब आप कहोगे साहब इससे क्या संबंध है, ये छोड़ो आप। पहली सावधानी तो यह है कि कुम्भ राशि वालों को रात में दूध पीना बंद तुरंत प्रभाव से कर देना चाहिए। बात नंबर दो ये है कि न्याय संगत कार्य करे, घर हो चाहे घर के बाहर हो, कार्यस्थल हो, माता पिता हो, बहन भाई हो, जीवन साथी हो, ससुराल हो, पीहर हो, लेकिन न्याय संगत ही आप काम करें। क्यों कि ये न्यायाधीश है, अर्थात शनिदेव केवल और केवल न्याय करते हैं। नरक और स्वर्ग क्या होता है, शनिदेव जातक को यहीं इसी जन्म में बता देते हैं। बात अगली जो है वो ये है कि हम यदि कोई उपाय करना चाहे तो क्या कर सकते हैं। पहला उपाय तो इसका बहुत ही सरल है और वो है कि आप बिच्छू बेल की जड़ शनिवार को लाकर उसे खूब अच्छे से साफ करें, पॉलीथीन में बांधे और काले कपड़े में बांधकर अपने बाजू पर या ताबीज बनाकर अपने गले में शाम के वक्त पश्चिम मुखी होकर धारण कर ले। ये पहला उपाय बिच्छू बेल की जड़ का था। दूसरा उपाय है आप शिवजी की लगातार पूजा करें, नियमित रूप से शिवलिंग पर दुग्ध और जल से अभिषेक करें। साथ ही साथ जब जब आपको समय मिले <clears throat> आप महामृत्युंजय का जप अवश्य करें। अगर आप पूरा बड़ा महामृत्युंजय मंत्र नहीं बोल सकते हैं तो ओम जूम सह सह जूम ओम, यह त्रिअक्षर मंत्र भी बोला जा सकता है। महामृत्युंजय मंत्र जो बड़ा है, ओम त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मोक्षी है मामृतात्। तो ये वाला बड़ा जो मंत्र है इसका भी आप जप कर सकते हैं। आप नीम के पेड़ को, ये एक नई बात है आप लोगों के लिए, नीम के पेड़ को नियमित रूप से प्रातःकाल जल सींचे और साथ ही साथ आप मंगलवार को साय समय चमेली का, चमेली के तेल का दीपक लगाए और शनिवार को साय समय आप सरसों के तेल का दीपक लगाए। बाकी दिनों में आप घी का या किसी मीठे तेल का दीपक लगा सकते हैं, लेकिन जल प्रतिदिन सींचना है। अगला उपाय जो आपको बताने जा रहा हूं वह यह है कि आपको पीपल देवता की नियमित पूजा मार्च 2025 तक कम से कम करनी है। उसके बाद में भी ऐसा नहीं है कि मार्च 2025 के बाद में तो आप मुक्त हो गए, ऐसा गलत फहमी अपने को नहीं पालनी है। लेकिन जो भयंकर वाली स्थिति वर्तमान में चल रही है उससे बचाव के लिए आपको पीपल देवता की पूजा निश्चित रूप से करनी चाहिए। पीपल वृक्ष को नियमित रूप से जल सींचे, शनिवार के दिन से शुरू कर दे और शनिवार की साय प्रत्येक शनिवार को सरसों के तेल का दीपक लगाए। जल सींचते वक्त आपका मुख पूरब की तरफ होना चाहिए और सरसों के तेल का दीपक साय को लगाते समय पश्चिम में मुख होना चाहिए और दोनों ही वक्त आप नौ परिक्रमा लगाएंगे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, यह मंत्र उच्चारित करते हुए प्रत्येक परिक्रमा में नौ परिक्रमा आप लगाएंगे। <clears throat> आप नियमित रूप से घर में या हनुमान जी के मंदिर में हनुमान चालीसा पढ़े। मंगलवार और शनिवार को घर में या हनुमान जी के मंदिर में आप सुंदरकांड का पाठ करें। इसके अलावा जो अन्य उपाय है वह देखिए, आप पंचमुखी हनुमंत कवच का पाठ करें। कई बार ये होता है कि पंचमुखी हनुमंत कवच हमें आसानी से नहीं मिलता है, उसके लिए सीधा सा तरीका है, आप प्ले स्टोर पर जाएं और ऑडियो पंचमुखी हनुमंत कवच वाला डाउनलोड करें, उसे सुने, याद करें और थोड़े दिन बाद में आप स्वयं बोलने लग जाएं।
हनुमान जी के अगला उपाय है, हनुमान जी के मंदिर आप मंगलवार और शनिवार को गुड़ चने का भोग लगाएं। मैं अगला उपाय जो आपको बतलाने जा रहा हूं वह है कि आप शिवलिंग की तो पूजा करते हैं, जलाभिषेक भी करते हैं, लेकिन उसमें एक छोटा सा काम और जोड़ लीजिएगा, और वो ये है कि आप जिस लोटे में, जिस गड्डी में जल ले जाए, उसमें शमी वृक्ष, शमी वृक्ष की पत्ती डाल दे, एक डाली पत्ती वाली डाल दे। ये शमी वृक्ष क्या है? राजस्थान में इसे खेजड़ी या जांटी कहते हैं और दूसरे भागों में शमी वृक्ष कहते हैं। और शिव जी को यह अति प्रिय वृक्ष है। इसकी पत्तियां आपको गड्डी में डालना, जल में डालना है और उस जल से, पत्ती डले हुए जल से शिवलिंग पर जलाभिषेक करना है। अगला आपको उपाय करना है कि आप मध्यमा अंगुली में फिरोजा शनिवार के दिन साय समय चांदी में जड़वाकर धारण करें। हो सके अगर उम्र 18 साल से बड़ी है तो नौ रति से ऊपर का, और अगर 18 साल से कम के उम्र वाले हैं तो नौ रति से कम का फिरोजा धारण करें। हालांकि आप अच्छे से जानते हैं कि नीलम भी धारण किया जाता है, परंतु नीलम हर जातक को सूट नहीं करता और इसके अलावा नीलम स्टोन जो है वह कीमती भी बहुत होता है। इसलिए मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप फिरोजे की अंगूठी बनवाकर धारण करें। आप झूठ नहीं बोले, आप कोई गलत काम ना करें, किसी के साथ गलत व्यवहार ना करें। आप शनिवार की शनिवार शनि महाराज के मंदिर जाकर तेल अवश्य चढ़ाए और यदि संभव हो तो आप शनिवार का व्रत अवश्य रखें। व्रत की कार्यविधि, व्रत कथा जो आती है उसमें आपको उस पुस्तक में मिल जाएगी। और अंतिम जो उपाय बता रहा हूं वह यह है कि यदि संभव हो तो रुद्राक्ष की रुद्राक्ष की माला धारण करें जिसमें 108 मन के हो, और रात को सोते वक्त उसे उतार देना चाहिए। आप रुद्राक्ष की माला धारण करें। इस तरह से कुम्भ राशि के जातक जो वर्तमान में और मार्च 2025 तक जैसा कि आ, हमारे ग्रंथ बता रहे हैं, ज्योतिष बता रहा है कि काफ़ी परेशानी के दौर में रहेंगे। उन परेशानियों से बचने के लिए मैंने आपको कुछ विचार शेयर किए हैं, कुछ उपाय शेयर किए हैं। मुझे उम्मीद है कि इनमें से कुछ आप अवश्य अपनाएंगे। सब उपाय नहीं अपनाए जा सकते हैं, व्यवहार में एक व्यक्ति के लिए संभव नहीं होता है, तो जितने सरलता से आप उपाय अपना सकते हो उपाय अपनाएं और परमात्मा आपको सुखी रखे, स्वस्थ रखे। जय श्री कृष्ण।